ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कर्क यानी कि कैंसर के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि वीडियो है 7 से 13 October 2024 के saptahik rashifal के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह कर्क के लिए? जो मेरा saptahik rashifal होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा पे आधारित होता है, चंद्रमा की गति पे आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज भागते हैं। इस हफ्ते की बात करें तो यहाँ से स्टार्ट करके वृश्चिक से पंचम भाव से सप्तम तक आ जाएंगे। चंद्रमा की विशेषता ये होती है कि तेज तो भागते ही हैं, लेकिन मन के कारक होते हैं और जिस भी भाव में जाते हैं उसको बहुत प्रभावित करते हैं, उसको एक्टिवेट कर देते हैं। इसी कारणवश डे टू डे एक्टिविटी पर चंद्रमा का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है और इसी कारण से जो saptahik rashifal होता है उसकी विशेषता बढ़ जाती है कि किस प्रकार से अपने मनोभाव को जानते हुए, किस प्रकार से चंद्रमा के प्रभाव को जानते हुए अपने आने वाले सप्ताह को प्लान आउट कर सकें। तो इन सब चीज़ों को ज्ञात रखते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाना ज्योतिष के माध्यम से ये saptahik rashifal की विशेषता होती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कर्क है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। जहाँ से आपको ज़्यादा सूट करता है वहाँ से देखिए। मेरा क्या मत है, मैं हमेशा कहता हूँ, लग्न राशि ज्ञात है तो वहाँ से देखिए, नहीं पता तो चंद्र राशि से देख सकते हैं। शुरू करते हैं अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का। चंद्रमा आपके पंचम भाव में आ जाएंगे, यानी कि ऑलरेडी होंगे 7 तारीख को, और 9 तारीख सुबह के 4 तक वहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का पंचम भाव में आना वैसे तो अच्छा ही माना जाता है, यहाँ पे नीच के हो रहे हैं। अब नीच के चंद्रमा है, मैं हमेशा कहता हूँ नीच का ग्रह कोई बहुत बुरा नहीं होता, लेकिन मन के कारक हैं, तो मनोभाव में थोड़ा सा, अब पंचम में है तो एक तो नेगेटिव थिंकिंग थोड़ी होती है और व्यक्ति ओवर थिंकिंग बहुत करता है। दूसरा, क्योंकि वो आपके लग्नेश हैं तो ये थोड़ा सा सेहत पर भी नेगेटिव इंडिकेशन दे रहा है कि सेहत में भी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। लेकिन लक्ष्मी स्थान है और गुरु की दृष्टि है। गुरु क्या है, लाभ स्थान में बैठकर देख रहे हैं और भाग्येश है, तो पैसा आएगा, काम बढ़ेगा, रुकावटें दूर होंगी। लेकिन शनि की दृष्टि भी है। अब शनि क्या है, वो विषदोष बना रहे हैं और शनि खुद अष्टम के स्वामी है, तो यहाँ पे एक बहुत अनसर्टेनिटी रहेगी। एक और भौतिक जीवन में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे, वहीं मानसिक रूप से बहुत कष्ट रहेंगे, मानसिक रूप से अनिश्चितता रहेगी। राहु का प्रभाव भी है और राहु का प्रभाव अवश्य व्यक्ति को भ्रमित करता है। तो मैं यही कहूँगा कि समय भौतिक रूप से बुरा नहीं दिख रहा, लेकिन मानसिक रूप से एक बहुत अपूर्ण या फिर कहिए कि अनिश्चिततापूर्ण दिख रहा है। तो कोई भी बड़ा निर्णय हफ्ते के शुरुआती भाग में मत लीजिएगा। गुरु जो है वो छठे घर के स्वामी भी हैं, वो भाग्य स्थान के स्वामी के होने के नाते भाग्य का साथ तो देंगे, लेकिन क्योंकि चंद्रमा नीच के हैं और गुरु देख रहे हैं जो छठे घर के स्वामी हैं, चोट चपेट के, इंजरी के और सेहत की प्रॉब्लम के योग बन रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। नवांश कुंडली बता रही है कि ज़्यादा प्रिटेंड मत कीजिए। आप कई चीज़ें ना लोगों को खुश करने के लिए बोल रहे हैं आजकल। वैसे ये तो स्वभाव थोड़ा होता है कर्क का, लेकिन आजकल ये चीज़ें बढ़ रही हैं। दशमांश कुंडली कह रही है कि कार्य क्षेत्र में सब अच्छा है, लेकिन कुछ बदलाव लाना पड़ेगा, कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा। बिजनेस में ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। अगर आपके पार्टनर्स हैं तो उनसे बैठकर बात करने का टाइम है, ठीक है। बिजनेस में लव लाइफ आप बहुत सेक्रीफाइस करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज़ें रेसिप्रोकेट नहीं होती। तो इससे क्या होता है ना कि आगे चलकर आपके ही अपने रिलेशनशिप पर प्रभाव पड़ता है। तो ज़्यादा सेक्रीफाइस करना भी अच्छा नहीं होता। वैवाहिक जीवन चीज़ें बहुत बदल रही हैं, उसके अनुसार अपने आप को बदलने का प्रयास कीजिए। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, अपनी एडिक्शंस पर कंट्रोल पाइए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि आपके एडिक्शंस आप पर हावी हो रही हैं और आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं। ज़्यादा सेहत की बात है, गले के रोग, पेट के रोग और लोअर बॉडी में प्रॉब्लम। सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव बली है। मैरिड लाइफ में बस यही कहूँगा कि जो चीज़ें बदल रही हैं, जो भाव बदल रहे हैं, जो परिस्थितियाँ बदल रही हैं, उनके अनुसार अपने आप को ढालिए, वरना प्रॉब्लम होगी। 9 अक्टूबर सुबह के 4 बजे चंद्रमा आ जाएंगे छठे घर में, यानी कि धनु में, और 11 अक्टूबर सुबह के ग्यारह बजे ग्यारह बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। इसी दिन गुरु भी वक्री हो जाएंगे। चंद्रमा का छठे घर में आना बहुत अच्छा भी नहीं माना जाता, बहुत बुरा भी नहीं माना जाता। अच्छा क्या है, उपचय भाव है और मंगल की दृष्टि है। मंगल क्या है, योग कारक है। मंगल 10वें घर के स्वामी है, पंचमेश है और आपके योग कारक हैं। कोई लीगल कार्य अटक रहा था, कोई नॉर्मल कार्य अटक रहा था, पैसा अटक गया था, किसने पैसा उधार दिया हुआ था, कंपटीशन, इन सब में अच्छा प्रभाव मिलेगा। कार्यक्षेत्र में अच्छा काम कर पाएंगे। लेकिन चंद्रमा धनु में है तो एंग्जाइटी बढ़ेगी और मंगल उग्रता लाएंगे। और चंद्रमा यहाँ पर जब है द्विस्वभाव राशि में तो कन्फ्यूजन भी होती है। तो ये हफ्ते का भाग जहाँ भौतिक रूप से संपन्नता देगा, कॉम्पिटिटिव रखेगा आपको एक और, वहीं उग्रता भी लेकर आएगा। और कर्क वाले मैं हमेशा कहता हूँ कि गलत जगह पे अपना गुस्सा दिखाते हैं, जहाँ पर अनिवार्य नहीं होता, जहाँ पे दिखाना होता है वहाँ पे नहीं दिखा पाते, जहाँ पर फोर्सफुल नहीं होना होता वहाँ पे फोर्सफुल होने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर भी अपने मन पर, अपने चित्त पर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर गुरु से अष्टम में हो गए तो शकट योग बन गया, और शकट योग से क्या होता है कि कार्य अटकते हैं। तो देखिए छठे घर के चंद्रमा है फ्रस्ट्रेशन, मंगल का प्रभाव एग्रेशन और शकट योग का प्रभाव यानी कि डिले, ये तीनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन आपको तंग कर सकता है। तो अगर कुछ कार्य आपके इच्छानुसार नहीं हो रहे, समय अनुसार नहीं हो रहे और वो आपके हाथ से बाहर है। अब कभी-कभी होता है हमारे हाथ में हम काम थोड़ा जल्दी कर ले, कुछ जुगाड़ कर ले तो चीज़ें ठीक हो जाती है। कुछ कुछ काम होते हैं जो हमारे लिमिट से बाहर होते हैं, हमारे कंट्रोल से बाहर होते हैं, वहाँ पे फ्रस्ट्रेट होने का कोई आवश्यकता बनती नहीं है। हाँ, मंगल 12वें घर से देख रहे हैं और चंद्रमा लगने के स्वामी है। यहाँ पे चोट चपेट के, इंजरीज के और इवन छोटे मोटे एक्सीडेंट के योग बनते हैं। बहुत केयरफुल रहने की आवश्यकता है। गुस्से पर नियंत्रण जितना रख लेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। नवांश कुंडली लीडर बन के उभरने का मौका कार्य क्षेत्र में मिल सकता है। दशांश कुंडली कार्यक्षेत्र की ही बात करते हैं तो यहाँ पर अपने आप को सरल रखिएगा और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि गलतियों से दूर रहिएगा, क्योंकि यहाँ पे सब अच्छा होते भी ना एक ओवर एक्साइटमेंट दिख रही है। बिजनेस बिजनेस में थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रहा है, मे बी नुकसान हो, मे बी जो आप करना चाह रहे हैं उस प्रकार से चीज़ों को ना कर पाए, थोड़ा सा नुकसान की यहाँ पे संभावना दिख रही है। लव लाइफ आपकी तरफ से और पार्टनर की तरफ से जो एक ऊर्जा है ना वो मिल नहीं रही, और इस टाइम पे भी ऐसा ही होगा। शायद आप कुछ और चाह रहे हैं, वो कुछ और चाह रहे हैं, और ये जो ऑपोजिट एनर्जी है ये तंग करेगी। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा ना आप अपने लाइफ पार्टनर के बारे में और जानने का प्रयास कीजिए, और दूसरी चीज़ एक्सपेक्टेशन कम रखिए। इन दोनों चीज़ों पर ध्यान रखना पड़ेगा। स्टूडेंट्स अच्छा टाइम है, बहुत अच्छा टाइम है, बल्कि बड़े लोगों का, गुरुजन का आपको साथ या सानिध्य या उनसे कुछ ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है अगर आप प्रयास करेंगे तो। आ, सेहत के अनुसार पेट के रोग, लिवर की प्रॉब्लम, बीपी और नसों के रोग। सर्वाष्टक में आपका लग्न बलि है। देखिए वैसे तो अच्छा टाइम है, लेकिन लग्नेश छठे में है और लग्न का बलि होना यानी कि ये फिजिकल इंजरीज, फिजिकल प्रॉब्लम्स दिखा रहा है, सेहत की प्रॉब्लम दिखा रहा है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस टाइम में। 11 अक्टूबर सुबह के 11 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके सप्तम भाव में, यानी कि मकर में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। बुध का एक दिन पहले गोचर हो चुका होगा। गुरु का सप्तम, सॉरी चंद्रमा का सप्तम में आना वैसे न्यूट्रल होता है, लेकिन क्योंकि आपके लग्नेश हैं तो यहाँ पे आके राजयोग बनाएंगे, और जब राजयोग बनाएंगे तो आपके लग्न को ही देखेंगे, तो अच्छा समय है। गुरु का प्रभाव हो गया और गुरु वक्री हो गए, भाग्य स्थान के स्वामी वक्री हो गए और शुभ ग्रह वक्री हो गए, यानी कि भाग्य का परिपूर्ण साथ मिलेगा। मंगल का प्रभाव भी है, योग कारक है। जो कार्य नहीं कर पा रहे थे, जिन कार्यों को खत्म नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि बारहवें घर के मंगल है, अंत का भाव है, और ये खुद गोचर करने के लिए रेडी हो जाएंगे कुछ दिनों में। तो योग कारक ग्रह का प्रभाव, भाग्येश का प्रभाव और एक उपचय भाव के स्वामी का प्रभाव, यानी कि गुरु की ही बात कर रहे हैं, तो इस समय आपका सबसे महत्वपूर्ण होगा। हाँ, मकर में है, थोड़ी उदासीनता रहती ही है, मकर उदासीनता की राशि है और केतु का प्रभाव भी है, तो इमोशनल लेवल पर डिटैचमेंट रहेगा, लेकिन बिजनेस हो, करियर हो, अपनी ड्यूटीज़ हो, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो, उन सबको पूर्ण करने का मौका आपको बहुत मिलेगा। समय अच्छा है। खर्चे थोड़े से बढ़ सकते हैं। नवांश कुंडली, यहाँ पे मल्टीपल रोल्स या मल्टीपल कार्यों को पूर्ण करने की क्षमता होगी आपके अंदर। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे बहुत कार्य एक साथ बन जाते हैं, ये वही टाइम होगा। दशमांश कुंडली, कार्य क्षेत्र में आपको अभी भी अपने कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा। बिजनेस बहुत अच्छा टाइम है, बहुत अच्छा। जो डाउट थे, जो कॉन्फिडेंस की कमी थी, दूर होती हुई दिख रही है। लव लाइफ सब अच्छा है, बस एक ही प्रॉब्लम है कि आपके पार्टनर की एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा है आपसे, और आप उस एक्सपेक्टेशन को पूरा करने के लिए किसी भी स्तर तक जा रहे हैं, और ये अंततः सेल्फ रिस्पेक्ट को कम करता है। मैं कभी नहीं कहता कि एक बैलेंस नहीं होना चाहिए, दोनों को एक दूसरे के लिए करना चाहिए। लेकिन अगर एक व्यक्ति केवल सेक्रीफाइस करता रहेगा तो शुरू में अच्छा लगे बल्कि, लेकिन अंततः उसका प्रभाव पड़ता है। तो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ध्यान दीजिए। वैवाहिक जीवन यहाँ पे झगड़े दिख रहे हैं और बड़े झगड़े हो सकते हैं। स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा टाइम है, बहुत शुभ टाइम है। एग्जाम है आपका, कुछ और कार्य है, कोई कार्य अटक रहा था, एडमिशन की प्रॉब्लम है, हर चीज़ में परिपूर्णता दिख रही है। सेहत के अनुसार पेट के रोग बने रहेंगे, नसों के रोग तंग करेंगे, ब्लड डिसऑर्डर तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका नवम भाव अत्यंत बली है, भाग्यस्थान ये अच्छा है। भाग्यस्थान का बली होना यानी कि कार्य कुछ अच्छे आपके बन सकते हैं। उपाय के स्वरूप में आपको शिव चालीसा का एक बार पाठ करना है और ओम शंकराय नमः मंत्र का 27 बार जाप करके महादेव को किसी भी फल का भोग लगाना है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।